यदि आप अष्टलक्ष्मी नवनिधि कुबेर को प्रसन्न करना चाहते हैं, लक्ष्मी को बढ़ाना चाहते हैं, तो ये दीपावली भाग्यशाली अवसर हो सकता है आपके लिए। जोधपुर के पंडित shrimali ji द्वारा निर्मित अष्टलक्ष्मी नवनिधि कुबेर कलश प्राप्त करके आप अष्टलक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। इस कलश में आपको दीपावली पर स्थापित करने के लिए लक्ष्मी चरण पादुका, दक्षिणावर्त शंख जैसी दिव्य अनेक वस्तुएं मिलेंगी और दीपावली पूजन के लिए पारद लक्ष्मी कुबेर गणेश प्रतिमा, संपूर्ण महालक्ष्मी यंत्र जैसी दिव्य अनेक वस्तुएं मिलेंगी और घर की महिलाओं के पूजन के लिए नाग केशर और पंच धातु की डिब्बी, रक्त गूंजा, गोमती चक्र जैसी दिव्य अनेक वस्तुएं मिलेंगी और घर के मुखिया के लिए स्फटिक श्री यंत्र पेंडल और ब्रेसलेट भी मिलेंगे। ये कलश आप घर बैठे ही प्राप्त कर सकते हैं। आप हमारे इन नंबरों पर संपर्क करें 0291-2621625।
नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन हमारे इस चैनल पर। आज हम बात कर रहे हैं श्राद्ध पक्ष की, pitru paksh की। आने वाले दिनों में 13 सितंबर से 28 सितंबर तक श्राद्ध पक्ष रहेगा, pitru paksh रहेगा। श्राद्ध में किन वस्तुओं का दान करने से पूरे वर्ष भर आपको उन्नति, प्रगति, सुख, शांति, संपत्ति मिल सकती है, इसका विवरण मैं देने जा रहा हूं, जो कि हर व्यक्ति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि अगर कुंडली में कालसर्प योग या पितृदोष बन रहा हो तो इसका एक कारण पितरों की असंतुष्टि हो सकती है। पितरों के नाराज होने से, अप्रसन्न होने से जीवन में अचानक उन्नति रुक जाती है। आपका वह बनता काम भी बार-बार अटक जाएगा, किसी भी काम में आसानी से सफलता नहीं मिल पाएगी। इसलिए पितरों को प्रसन्न रखने के उपाय हमेशा करने चाहिए। अगर आप पूरे साल पितरों को प्रसन्न करने वाला उपाय नहीं कर सकते तो पितृपक्ष में तो जरूर करना चाहिए। इन दिनों में आने वाले समय में 13 सितंबर 2019 से 28 सितंबर 2019 तक पितृपक्ष रहेगा। इन दिनों आप ब्राह्मण भोजन और दान से पितरों की कृपा प्राप्त कर सकते हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। पितरों के नाम से दान करने के लिए बहुत सी चीज़ों का अर्थात कुछ चीज़ों का बड़ा भारी महत्व है, उन्हें जान लीजिए और नोट कर लीजिए।
श्राद्ध पक्ष में या श्राद्ध में काले तिल का दान का बड़ा भारी महत्व है। काला तिल भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है। श्राद्ध के हर कार्य में, हर कर्म में तिल की आवश्यकता होती है। श्राद्ध पक्ष में दान करने वाले को कुछ भी दान करते समय हाथ में काला तिल लेकर के दान करना चाहिए। इससे दान का फल पितरों को प्राप्त होता है। अगर कुछ अन्य वस्तु दान नहीं कर रहे हैं तो सिर्फ काले तिल का दान भी किया जा सकता है। तिल का दान करने से पितृगण संकट और विपदाओं से रक्षा करते हैं। अतः जो वस्तु आप दान करेंगे उसका रिटर्न गिफ्ट आपको क्या मिलेगा? आप काला तिल दान करेंगे और उसके बदले में आपके पितृ आपको संकट और विपदाओं से हमेशा बचाएंगे, रक्षा करेंगे। आइए अब बात करते हैं भूमि दान की। शास्त्रों में, पुराणों में भूमि दान को सर्वोत्तम दान में से एक कहा गया है। महाभारत में कहा गया है कि भूलवश बड़े से बड़ा पाप हो जाने पर भी भूमि दान करने से पाप से मुक्ति मिल जाती है। भूमि दान से अक्षय पुण्य मिलता है और मान्यता है कि पितरों के निमित्त भूमि दान करने से पितरों को पितृलोक में रहने के लिए अच्छा स्थान प्राप्त होता है। जो लोग आर्थिक रूप से संपन्न हैं, सक्षम हैं, उन्हें पितृपक्ष में भूमि का दान या पितरों के लिए चाहे शमशान घाट में कुछ न कुछ दान कर सकते हैं, भूमि खरीद करके आप स्कूल बनवा सकते हैं, भूमि का दान करके कोई आश्रम बना सकते हैं, या जो गरीब है जो आपकी सेवा करते हैं, आपके घर में हेल्पर है, आपके घर में बहुत सालों से आपका हेल्पर है, सर्वेंट बना हुआ है, आप उसके लिए भी कुछ न कुछ यदि मकान का प्रबंध कर सकते हैं, भूमि खरीद करके अपने पितरों के निमित्त यदि उससे दे देंगे तो आपके लिए कितना बड़ा कार्य हो जाएगा। एक छोटे से व्यक्ति के लिए जीवन भर की संपत्ति हो जाएगी और आपके पितर उससे संतुष्ट हो जाएंगे। तो पितृपक्ष में भूमि का दान जरूर करना चाहिए। और यदि भूमि का दान करना संभव नहीं हो, जो व्यक्ति इतना संपन्न नहीं है, उस व्यक्ति को भूमि के स्थान पर मिट्टी का दान जरूर करना चाहिए। श्रद्धापूर्वक मिट्टी का दान करने से भी पितृ संतुष्ट होते हैं। भूमि दान से यश, मान, सम्मान और स्थायी संपत्ति में वृद्धि होती है। अर्थात हर कार्य का, आपके हर कर्म का वापस रिप्लाई में कुछ न कुछ आपको अपने जीवन में कुछ न कुछ मिलने वाला है। जैसे आपने मिट्टी का दान किया, भूमि का दान किया, तो वास्तव में आपको वापस क्या मिलेगा? तो आपके जीवन में भी भूमि दान से यश, मान, सम्मान और स्थायी संपत्ति में वृद्धि होगी। एक तरफ आप दान करेंगे भूमि का और वापस आपको आपकी संपत्ति में हो सकता है बहुत गुना वृद्धि हो जाए। जो आप दान दें उसे कई गुना आप संपत्ति प्राप्त कर सकते हैं। आइए अब आगे चलते हैं। अब बात करते हैं सफ़ेद वस्तुओं की, स्पेशली चांदी की। तो पुराणों के अनुसार पितरों का निवास चंद्र के ऊपरी भाग में है।
शास्त्रों के अनुसार, पुराणों के अनुसार पितरों को चांदी की वस्तुएं प्रिय या सफेद वस्तुएं प्रिय है। चांदी, चावल, दूध से पितृ प्रसन्न होते हैं, खुश होते हैं। पितरों की प्रसन्नता के लिए इन वस्तुओं का दान किया जाना चाहिए। अब वापसी में आपको क्या मिलेगा, रिटर्न गिफ्ट में क्या मिलेगा पितरों से? तो इन वस्तुओं के आपके दान करने से आपके वंश की वृद्धि होगी और आपकी मनोवांछित फलों की प्राप्ति होगी। अर्थात जो भी आपके एम्बिशन है, जो भी आपने कामनाएं की हुई है, वो आपकी पूरी होंगी। अब बात करते हैं एक और वस्तु के दान का, वह है वस्त्र का दान। गरुड़ पुराण के अनुसार और कई शास्त्रों के अनुसार, हमारी मान्यताओं के अनुसार हमें बताया गया है कि पितरों को भी हमारी तरह सर्दी गर्मी का एहसास होता है। मौसम के प्रभाव से बचने के लिए पितृगण भी अपने वंशजों, अपने पुत्रों से वस्त्रों की इच्छा रखते हैं। जो व्यक्ति अपने पितरों के निमित्त वस्त्र दान करते हैं उन पर सदैव पितरों की कृपा बनी रहती है। पितरों को, पूर्वजों को धोती और दुपट्टे का दान करना चाहिए, अर्थात उनके निमित्त जो भी कर सकते हैं धोती और दुपट्टे का दान करना चाहिए। और जो भी महिलाएं आपकी पूर्वज थी, यदि वो इस संसार में नहीं है, मृत्यु को प्राप्त हो चुकी है, तो जो वो पहनती थी, मान लीजिए सलवार कुर्ता पहनती थी तो आप वो दान दीजिए, साड़ी पहनती थी तो वो दान दीजिए, जो भी वो पहनती थी वो आप दान दे सकते हैं। और इससे वास्तव में आपको क्या मिलेगा, तो वस्त्र दान से यमदूतों का भय समाप्त हो जाता है। अब बात करते हैं अन्य पदार्थों की। फिर गुड़ और नमक। जिन लोगों के घर में अक्सर लड़ाई झगड़ा होता है, कलह होते रहते हैं, आपसी मतभेद होते रहते हैं, और जिन लोगों के घर में आर्थिक परेशानियां बनी रहती है, उन्हें पितरों के निमित्त गुड़ और नमक का दान करना चाहिए। गरुड़ पुराण के अनुसार नमक के दान से यम का भय समाप्त हो जाता है। अब आते हैं एक और विषय पर, वह है पिंडदान। तो पिंडदान करने से आपको क्या मिलेगा? तो पिंडदान करने से आती है घर में सुख, शांति और समृद्धि। कौन नहीं चाहेगा कि उसके घर में सुख, शांति, समृद्धि आए और उसके लिए छोटा सा कर्म करना पड़ेगा, और वो भी सिर्फ वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन में, सिर्फ पंद्रह दिन में, पंद्रह दिन में भी सिर्फ एक दिन, जिस दिन आपके पूर्वजों का मृत्यु तिथि है, जिस दिन उनका श्राद्ध करना है, जिस दिन वो समय है, वो काल है, वो, वो दिन है। शास्त्रों में कहा गया है कि पितृ का स्थान देवताओं के समान है, अर्थात पितरों को भी देवताओं के समतुल्य माना गया है। देवता यदि आप पर प्रसन्न हो लेकिन पितृ यदि नाराज हो तो देवताओं के दिए हुए शुभ फल भी आपको नहीं मिल पाएंगे, उसमें भी बाधाएं आ जाएंगी। इसलिए पितरों को प्रसन्न रखने के लिए श्राद्ध और पिंडदान करने का नियम बनाया गया है। भाद्रपद माह की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा से आश्विन पक्ष की अमावस्या तक के समय को श्राद्ध पक्ष कहा जाता है और यह समय आने वाला है 13 सितंबर से 28 सितंबर 2019 में।
इस दौरान पितृगण धरती पर आते हैं, धरती पर पधारते हैं और अपनी संतान से पिंडदान और श्राद्ध का अंश प्राप्त करके संतुष्ट होते हैं। श्राद्ध पक्ष में जो लोग पितरों का तर्पण और पिंडदान नहीं करते, पितृ उनसे नाराज, पितृ उनसे अप्रसन्न होते हैं। फलस्वरूप pitru puja नहीं करने वालों को, श्राद्ध नहीं करने वालों को वर्ष पर परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अतः जो लोग ये शुभ कर्म नहीं करेंगे, श्राद्ध का कर्म नहीं करेंगे, पिंडदान का, तर्पण का कर्म नहीं करेंगे, उन्हें वापस जो मिलेगा, रिटर्न गिफ्ट जो मिलेगा, वो ऑब्स्टिकल्स मिलेगी, बाधाएं मिलेगी, प्रॉब्लम्स मिलेंगी। इसलिए अच्छा यही है कि हम श्राद्ध करें। अब एक प्रश्न और उठता है, जिज्ञासा है कि हम जो यहाँ पर दान करते हैं वो पितरों तक पहुँचता कैसे और पहुँचता है या नहीं है या किस रूप में पहुँचता है? तो उसका उत्तर है, गरुड़ पुराण के अनुसार पितरों के निमित्त किया गया श्राद्ध का अंश पितृ जिस लोक में होते हैं उन तक वो उस रूप में पहुँच जाता है। शास्त्रों में कहा गया है कि पितरों का नाम और गोत्र लेकर के मंत्र सहित जो अन्न और जल अर्पित किया जाता है वह पितरों तक अलग अलग रूप में पहुँचता है। अगर कर्म के अनुसार पितृ दो पितृ देवलोक में होते हैं तो श्राद्ध का अंश उन्हें अमृत के रूप में प्राप्त होता है। जो पितृ अपने कर्म के अनुसार गंधर्व लोक में हैं तो उन्हें भोग्य रूप में अर्थात जो भी भोगने योग्य वस्तु होगी उस रूप में उन्हें प्राप्त होगा। जो पितृ पशु योनि में होंगे उन्हें तृण रूप में अर्थात घास के रूप में श्राद्ध का अंश पहुंचेगा। यक्ष होने पर पीने वाले पदार्थ के रूप में उनको अंश पहुंचेगा। जो पितृ सर्प योनि में होंगे उन्हें वायु रूप में वो अंश मिलेगा और जो पितृ दानव योनि में होंगे उन्हें मांस के रूप में, रुधिर के रूप में वो श्राद्ध का अंश मिल पाएगा। प्रेत योनि में गए पितरों के पास में श्राद्ध का अंश रक्त के रूप में और मनुष्य होने पर अन्न के रूप में पहुँचता है। जिन पितृगणों को मुक्ति मिल चुकी होती है उनके पास गया हुआ अंश आशीर्वाद के रूप में वापस श्राद्ध करने वाले पास लौट कर आता है और उसे आशीर्वाद मिलता है। लोग कहते हैं कि pitru puja से क्या लाभ होता है, क्या फायदा होता है, हम ये कर्म क्यों करें? शास्त्रों में कहा गया है कि पितरों को संतुष्ट करने वाले व्यक्ति को कभी कोई तकलीफ का सामना नहीं करना पड़ता। जिनके पितृ नाराज होते हैं, अप्रसन्न होते हैं, उनकी कुंडली में पितृदोष पाया जाता है और पितृदोष होने से पीड़ित व्यक्ति की संतान सुख में बाधाएँ आती है। बहुत से लोगों को आपने देखा होगा कि घर में सब कुछ है, गाड़ी है, बंगला है, बिजनेस है, सब कुछ अच्छे से अच्छा है, उनके पास में क्या नहीं है, संतान नहीं है और मेडिकली वो एफर्ट कर करके थक चुके हैं। अर्थात आईवीएफ के ऊपर इतनी बार पैसा खर्च करने के बावजूद भी वह आज तक संतान को तरस रहे हैं, या ये बोल सकता हूं पुत्र को तरस रहे हैं।
आज के युग में कहा जाता है कि लड़का और लड़की कोई मायने नहीं रखते, लेकिन जो कुछ भी हमारे शास्त्रों में कहा गया है, पितृ ऋण, पितृ ऋण का अर्थ है पुत्र। पुत्र जब होगा घर में वो आपको अग्नि देगा, वो आपके लिए श्राद्ध करेगा, क्योंकि श्राद्ध का अंश या श्राद्ध का अधिकार पुत्र को है। घर के जो भी बच्चे हैं, घर के को भी अंश है, वंश के जो अंश है, उनको करने का अधिकार मिला हुआ है। तो ऐसा बहुत बार देखा गया है कि आपने कितनी बार ही आपके बच्चे हुए, कितनी बार एबॉर्शन करा दिए, कितनी बार आपने ट्राई की, आईवीएफ तक करा दिया, उसके बावजूद भी आपको पुत्र नहीं प्राप्त हो गया, क्योंकि आपके कर्म ऐसे हैं, आपको दोष ऐसा मिला हुआ है कि आपकी वंश का नाम लेने वाला इस संसार में नहीं आ पाएगा। आप थोड़े में इसको बहुत ज़्यादा समझ सकते हैं, जो आप कर्म करेंगे वही आपको मिलने वाला है। घर में कलह और आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, अर्थात आप कितना भी कमा लेंगे, कितना भी आप सहेज लेंगे, आप दूसरों से लूट लूट करके घर में ले आएंगे, लेकिन वो किसी और रूप में आपके बाहर चला जाएगा, कोर्ट कचहरी में चला जाएगा, या इस ढंग से चला जाएगा कि आप सब दिखावा करने के नाम पर बहुत पैसा खर्च करेंगे, या आपके घर में चोरी हो जाएगी, डकैती हो जाएगी, कुछ न कुछ ऐसा हो जाएगा कि वह जो आपका कमाया हुआ धन है वो आपके ही काम नहीं आएगा, व्यर्थ में लुट जाएगा। ऐसे ही व्यक्तियों को प्रेत बाधा, उनका भी या तांत्रिक प्रयोगों का भी सामना करना पड़ सकता है। इसके विपरीत जो अपने पितरों को संतुष्ट और प्रसन्न करने वाले होते हैं उन्हें संतान सुख प्राप्त होता है, मान सम्मान में वृद्धि प्राप्त होती है, धन संबंधी परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता। पितरों की पूजा और श्राद्ध करने वालों को मृत्यु के बाद में उत्तम लोक की प्राप्ति होती है, ये भी कहा गया है। शास्त्रों में लिखा गया है कि जो लोग पितरों को संतुष्ट नहीं कर पाते हैं उन्हें स्वर्ग में भी स्थान नहीं मिलता, चाहे वो कितने भी पुण्य कर दें, कितने भी हवन कर दें, कितने भी यज्ञ कर दें, उसके बावजूद भी वो वो स्थान, वो जो उन्होंने कर्म किए हैं उसके आधार पर उनको योनि नहीं मिलेगी, क्योंकि उन पर पितृ ऋण चढ़ा रहता है। तो इस संसार में जीवित रहते हुए आपने अपना पितृ ऋण उतार देना है, अर्थात श्राद्ध करना है, तर्पण करना है, पिंडदान करना है। यदि आपको नहीं मालूम है तो आप लिटरेचर पढ़िए, और मैं हूं आपको बताने के लिए। जो मेरा कर्म है, जो मेरा प्रोफेशन है कि मैं आपको राह दिखाऊं, आपका मार्गदर्शन करूं, मेरा यह काम मैं अच्छे ढंग से करना चाहता हूं और इसीलिए यूट्यूब के माध्यम से आपके सामने हूं। अब आपको बताना है कि मेरा ये प्रयास आपको कैसा लगा, आप संतुष्ट हुए या नहीं हुए, आपकी मंशा क्या है या क्या जानकारी आपको और चाहिए। हम प्रयास करेंगे आप तक वो जानकारी पहुंचाने का, आप तक वो विधि विधान पहुंचाने का जो आपको ज्ञात नहीं है, जो आप जानना चाहते हैं। इस एपिसोड में बस इतना ही। हमेशा की तरह मैं एक बात आपको कहना चाहूँगा कि हम अपना प्रयास निरंतर कर रहे हैं आपको राह दिखाने का, आपके जीवन को अच्छा करने का, इस समाज के लिए कुछ न कुछ अच्छा करने का, अर्थात राह दिखाने का, ज्योतिष के माध्यम से, शास्त्रों के माध्यम से।
आपने सिर्फ बदले में हमारा उत्साहवर्धन करना है और साथ ही साथ इस जो एपिसोड है उसको लाइक करना है, Share करना है, comment करना है और हमारा ये चैनल यदि आपको पसंद है, हमारा ये प्रयास आपको पसंद है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे कि हमारे परिवार का विस्तार हो, आप भी हमारे परिवार में शामिल हो सकें। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अप, अपने बच्चों का, घर के जो भी बुजुर्ग हैं उनका बहुत बहुत ख्याल रखें और जो आपके घर में जो पूर्वज आने वाले हैं, पितृ आने वाले हैं, उसके लिए तैयारी पहले से ही करके रखें ताकि आप अच्छे से अच्छा ये कर्म कर पाएँ, क्योंकि साल भर में तीन सौ पैंसठ दिन में सिर्फ पंद्रह दिन ही है जिस दिन आप ये भक्ति कर सकते हैं पूर्वजों के प्रति, आप भक्ति कर सकते हैं अपने पितरों के प्रति, उनका जो कुछ भी ऋण है वो उतार सकते हैं। उन्होंने आपके जीवन को अच्छा करने के लिए जितना कुछ प्रयास किया है अपने संसाधनों से, आप उसके बदले में क्या कर सकते हैं, यही कुछ आपने सोचना है। आप सभी को मेरा नमस्कार और आप सभी को उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं।
दर्शकों, ये कुंडली है और इसमें लिखे नंबर साधारण नहीं बल्कि ग्रहों का एक माया जाल है। इस माया जाल में आपका वर्तमान, भूतकाल और भविष्यकाल छिपा है और साथ में छिपा है आपके जीवन के सुख दुख का रहस्य। आपके जीवन में आई सभी समस्याओं के जिम्मेदार ये नौ ग्रह ही हैं। आपके दुखों और कष्टों का कारण और निवारण आपकी कुंडली में ही छिपा है। जरूरत है सिर्फ ऐसे विद्वान की जो इन नौ ग्रहों की भाषा को समझता हो। ऐसे विद्वानों की श्रेणी में विश्व तंत्र ज्योतिष के संपादक पंडित Kamal Shrimali जी का नाम प्रमुखता से लिया जाता है। यदि आप भी किसी समस्या से परेशान हैं और पंडित Kamal Shrimali जी से अपनी समस्या का कारण और निवारण जानना चाहते हैं तो हम बता रहे हैं आपको सीधा और सरल रास्ता। भारत के इन शहरों में आप पंडित जी से मिलकर अपनी समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आप भारत के किसी अन्य शहर में रहते हैं तो पंडित जी से मिलने का एक बहुत छोटा सा प्रोसीजर है। इस प्रोसीजर को जानने के लिए आप हमारे इन नंबरों पर संपर्क करें।